Hello hi, welcome back to my channel. आज मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ क्योंकि हमें छुट्टी मिल गई है, हम घर जाने वाले हैं। घर पर है शादी, तो मेकअप की कुछ चीज़ें ख़त्म हो रही थी तो मैंने सोचा टाइम रहते हुए उसको ऑर्डर कर देते हैं। तो आज हम करने वाले हैं Nykka products का अनबॉक्सिंग। स्टार्ट करने के पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि ये जो मैंने मेकअप किया है ये सारे उन्हीं प्रोडक्ट से किया है जो आज आए हैं। Without further delay let's get started. मेरा पेट मुझसे भी ज़्यादा एक्साइटेड लग रहा है इस बॉक्स को लेके। Nykka के पैकेजिंग को लेके मुझे कभी भी शिकायत नहीं रही है। उनके पैकेजिंग बहुत ही सिक्योर और सेफ होती है। यूँ तो पहले भी मैंने Nykka से बहुत सारी शॉपिंग की है, बट फर्स्ट टाइम मैं अनबॉक्सिंग का वीडियो बना रही हूँ। होपफुल कि ये वीडियो भी आपको बहुत पसंद आएगी। बॉक्स को खोलते ही आपको बिल मिलेगा जिसमें आपकी परचेजिंग की डिटेल्स रहती हैं। तो पहला प्रोडक्ट है स्विस ब्यूटी का, जो कि एक eyebrow and gel eyeliner 2 in 1 है। दूसरा प्रोडक्ट है nk makeup का बर्थडे केक, ये एक आई शेडो पैलेट है। तीसरे पैकेजिंग में भी मेबलिन न्यूयॉर्क का ग्लॉसी काजल और स्विस ब्यूटी का सेम प्रोडक्ट था। आज मैं सारे प्रोडक्ट को ट्राई करके भी दिखाने वाली हूँ, तो विदाउट स्किप किए वीडियो को पूरा देखते रहिए फ्रेंड्स। बारी है सेकंड बॉक्स की। पहले वाले के कंपेयर में इसका पैकेजिंग आपको थोड़ा डिफरेंट दिख रहा होगा। इसका मेन रीजन ये है क्योंकि ये Nykka का लक्स the luxury store का प्रोडक्ट है। लग्जरी स्टोर वाले प्रोडक्ट इस बहुत ही ब्यूटीफुल ब्लैक बॉक्स में आते हैं। मुझे इनका ये ब्लैक वाला बॉक्स बहुत ही कूल लगता है। ये मेरा सेकंड परचेस है Nykka लग्जरी स्टोर से। इसको खोलते ही आपको एक thank you card मिलता है जिसमें लिखा है we are thrilled you choose to shop with us, we hope you loved your experience. तो ये मैक का 707 ruby woo metro matte lipstick है। ऐसा ही सेम शेड का लिपस्टिक मेरी नीस के पास था, मुझे बहुत ही अच्छा लगा, तब जाके मैंने इसको ऑर्डर किया। ये मैक का मिनी सीरीज वाला लिपस्टिक है। स्किन कलर चाहे कुछ भी हो, ये वाला शेड हर एक स्किन कलर के साथ बहुत ही प्यारा लगता है। अब बारी आती है स्विस ब्यूटी का आईब्रो एंड जेल आईलाइनर को अनबॉक्स करने की। जैसा कि दिख रहा है इसका पैकेजिंग भी बहुत ही मुझे अच्छा लगा।
इस कॉपरी शाइनिंग बॉटल में आपको मिलेगा एक आईब्रो प्रेस्ड पाउडर और उसके नीचे मिलेगा जेल आईलाइनर। इसके साथ ही आपको 2 in 1 brush मिलेगा, जिसके एक तरफ से आप आईब्रो पाउडर लगा सकते हैं, दूसरी तरफ से आईलाइनर। ये कितना पिगमेंटेड है मैं अभी आपको ये दिखाने वाली हूँ। जस्ट लुक एट it, ये काफ़ी पिगमेंटेड है। मैं इसको अभी एक आईब्रो का शेप देने वाली हूँ ताकि आपको पता चले इसको अप्लाई कैसे करना है। अभी बारी आती है आईलाइनर की। एक बहुत ही लाइट और क्रीमी टाइप का ये आईलाइनर है। मुझे उतना पिगमेंटेड लगा नहीं जैसे यूजुअली मेबलिन वाले आते हैं, वो काफ़ी पिगमेंटेड होते हैं। Overall it's not a bad product. अभी बारी आती है इस प्यारे से आई शेडो पैलेट की, जो कि है nk makeup का। ये बिल्कुल वैसा ही आया है जैसा नायका साइट पे मैंने देखा था। इसके रिव्यू भी काफ़ी अच्छे थे। अभी कितना पिगमेंटेड है अभी देखते हैं। मैंने थोड़ा सा प्रोडक्ट बहुत ही लाइटली लिया है और इसका पिगमेंट देखिए, ये बहुत ही अच्छा है। Without any primer, without any base ये कलर इतने पिगमेंटेड आ रहे हैं। अगर आप ये कंसीलर और प्राइमर के साथ यूज़ करेंगे तो इसका कलर और भी निखर कर आएगा। Overall I am really happy with this product. तो इन प्रोडक्ट के साथ मैं शादी जैसे फंक्शन के लिए बिल्कुल तैयार हूँ। कुछ ऐसा लुक मैंने क्रिएट किया था इन मेकअप प्रोडक्ट के साथ। आप अगर कॉस्मेटिक मेकअप का सामान खरीदना चाहते हैं तो Nykaa is the best place. सारे जो प्रोडक्ट आज मैंने लिए हैं सारे अफोर्डेबल हैं। सारे प्रोडक्ट्स के लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। अगर आपको मेरे बनाए हुए वीडियो पसंद आते हैं तो please give it a thumbs up. आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी।
For more such video, please subscribe my channel and thanks for watching.